Hello friends, welcome to Beena's Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं मसाला मूंगफली। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही क्रिस्प होती है। अक्सर हम इसे बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं, तो चलिए आज इसे घर पे बना लेते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ पे हमने एक कप मूंगफली ले ली है। ये कच्ची वाली मूंगफली है जो हम मार्केट से लेके आते हैं। तो इसमें हमने पानी डालकर इसे धो लिया है और इसे अब हम इसी तरह से एक मिनट के लिए इस तरह रहने देते हैं। तो इससे क्या होगा, जो मूंगफली है उसमें थोड़ी नमी आ जाएगी। तो एक मिनट तक हम इसे इसी तरह से रहने देते हैं और तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बोल में ले लिया है चार बड़े चम्मच बेसन। नॉर्मल वाला बेसन है जो हम घर पे यूज़ करते हैं, ये वही बेसन है। और अब हम इसे थोड़ा ज़्यादा क्रिस्प करने के लिए इसमें डाल देंगे चावल का आटा। एक चम्मच हमने चावल का आटा इसमें डाल लिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप इसका यूज़ करें, वरना स्किप कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हमने चाट मसाला डाला है, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टीस्पून हमने इसमें डाल लिया है हल्दी पाउडर और इसमें डाल लेते हैं आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक चुटकी हम इसमें मीठा सोडा डाल लेते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इन सबको अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं। इस मसाला मूंगफली को बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। खाने में तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्प होता ही है। और जो हमने मूंगफली को धो करके रखा था उसे भी हमने इसमें डाल लिया है और अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो मूंगफली हमारी गीली है तो इसमें जो बेसन है वो थोड़ा कोट हो जाता है इस तरह से। और अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालेंगे, बिल्कुल दो तीन चम्मच ही पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। हल्का ही पानी डालना है ताकि जो बेसन की कोटिंग जो है वो मूंगफली में अच्छी तरह से आ जाए। अच्छी तरह से हमने इसे मिला लिया है और देख सकते हैं ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसे फ्राई करने के लिए चलते हैं। इसे फ्राई करने के लिए ऑयल को हमने मीडियम गरम कर लिया है और अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो यहाँ पे ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम एक एक मूंगफली डालते जाएंगे। अगर एक के ऊपर एक भी डलते जाएगी तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाद में ये अलग हो जाती है। और इसे हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। अगर हाई फ्लेम पे आप इसे फ्राई करेंगे थोड़ा जल्दी जल जाते हैं, तो इसे मीडियम फ्लेम पे बिल्कुल अलटते पलटते अच्छी तरह से हमने फ्राई कर लिया है। ये देखिए ये काफ़ी क्रिस्प बना है और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी है। तो इसी तरह से हम इसे पूरा निकाल लेते हैं कढ़ाई से और दूसरा बैच भी हम इसमें फ्राई कर लेंगे।
इसी तरह से हम बाकी के भी जो मूंगफलियाँ हैं उसे भी हम फ्राई कर लेते हैं। और आप इसे एक बार बना के रखें और इसे कुछ दिनों तक आप इंजॉय कर सकते हैं। तो जब भी छोटी मोटी भूख लगे तो अब आप इससे Snacks की तरह खा सकते हैं। शाम को चाय के साथ इसे खाएं, बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मसाले मूंगफली की रेसिपी? रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.